कितने कितने स्कोर किए भाई? <coughs> वैसे तो अभी ऑफिशियल कट ऑफ आई नहीं होगी। आज कुछ बच्चे मिले थे मुझे सेंटर में। चलिए, नमस्ते सर, नमस्ते नमस्ते पिपरी, नमस्कार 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 सर, शेख मिश्रा। चलिए तो देखो, सबसे पहले तो इसे बता दूं, इस पूरे मध्य प्रदेश में सबने बता दिया होगा कि सारे प्रश्न उन्हीं के एकदम नोट से आए हैं, और ये भी बता दिया होगा कि अगर उनका कोर्स ले लिया होता तो तुम्हारे सिलेक्शन हो जाता, और वे बिल्कुल नहीं बताएंगे पहले उनका कोर्स लिया गया तो कितनों का सिलेक्शन होगा। उसकी वजह है ना 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, पिछले चार साल से बच्चा मर रहा है एससी के लिए, और इक्का दुक्का छोड़ के कोई भी आगे नहीं आ रहा है उनकी समस्याओं को समझने के लिए। एक भी ऑफिसर अभी तक नियुक्त नहीं हुआ है 2018 के बाद से। भले ही कोचिंग वाले बड़े बड़े डींगे हाँक ले कि सारे सिलेक्शन उन्हीं के हैं, पुरानी फ़ोटो को चिपका चिपका कर दिखा रहे हैं, और जैसे सिलेक्शन हो जाए तो फिर से फ़ोटो चिपकाने में माहिर बाज नहीं आए। और अभी छाती ठोक करके गला फाड़ फाड़ कर चिल्ला चिल्ला के बोल रहे होंगे, बस जो भी एग्ज़ाम में आया बस उन्हीं के नोट से आया। तो सारी तमाम फर्जी बातों से अगर आप लोग उबर चुके हों तो आप थोड़ा सा प्रैक्टिकल पे आ जाइए। प्रैक्टिकल पे ये है आज का पेपर, चूँकि मैं खुद पेपर दिया हूँ, देखो मुझे स्टूडेंट बन के पेपर देने बहुत अच्छा लगता है। उसकी वजह है स्टूडेंट बन के पेपर देने में उसकी वेदना, उसकी संवेदना, उसकी पीड़ा को समझ समझा जा सकता है। किस प्रकार से भरी दोपहरिया में जाना, पेपर देना, ये ज्ञान पेलना बहुत आसान होता है वो यूट्यूब पर आकर के, अरे ये कर लिया होता तो होता होता। जब आदमी पेपर दे रहा होता तो बना हुआ प्रश्न गलत हो जाता है। अच्छे अच्छे धुरंधर मैं मैं खुद गलत कर देता हूँ, और क्वेश्चन कौन से गलत कर देता हूँ, बस आसान से क्वेश्चन, क्योंकि एक प्रेशर है, पूरे सौ क्वेश्चन को देख रहे हैं, पता चला हम हमें इंदौर, हमें पता है कि एक जगह है जहाँ पर इंदौर कुछ हो रहा है, और हमें इंदौर ऑप्शन हम तीसरे के बाद चौथे ऑप्शन नहीं पढ़ पा रहे, हो जाता है कई बार मुझसे तो ऐसी मिस्टेक होता है। मतलब आ, क्या नाम है, मॉन्स्टर ऋषि, होता है, बिल्कुल होता है। चलिए, आपके सेंटर, मेरे सेंटर में आई थिंक फिफ्टी मेरी रूम में ट्वेंटी स्टूडेंट्स की सीटिंग थी और ट्वेंटी स्टूडेंट की सीटिंग में दस प्रेजेंट थे, दस एब्सेंट थे, समझ रहे ना? मतलब अगर देखा जाए तो पूरे एन एवरेज फोर्टी परसेंट बच्चा लगभग आया ही नहीं एग्जाम देने। उसकी वजह है कि मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग से बहुत सारे बच्चे क्या हो चुके हैं, निरीह हो चुके हैं। लेकिन फिर भी मैं आप सभी से एक ही सलाह दूंगा कि प्लीज़ एक काम करना, प्लीज़ थोड़ा सा ना प्रैक्टिस जरूर करते रहना और मेंस की प्रैक्टिस अभी से शुरू कर देना। ये सोच करके मैं फिर से कहता हूँ, अगर मजाक करना है तो ठीक है, मेंस की तैयारी मत करना कि बस हाँ पीटी के एग्जाम दे करके थोड़ा सा काला रुपये उठा करके शादी ब्याह में जा करके थोड़ा गुलछर्रे उड़ाते बोल देंगे हम पीटी दिए हैं, वो एक अलग बात है। पर एक्चुअली जेन्युइन में जिसको एसडीएम डिप्टी कलेक्टर के लिए बनना है, जिसको डिप्टी कलेक्टर बनना है, जिसको डीसी बनना है, जिसको डीवाईएसपी बनना है, वो एक काम करेगा, वो अभी से भले ही आपके मार्क्स कुछ भी आए हों, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, but you can start your mains. और मेंस का अलग कुछ नहीं, सिंपल मेंस लिखने का सबसे अच्छा तरीका वही है, अपने ग्यारहवीं बारहवीं कॉलेज वाली पढ़ाई शुरू कर दो फिर से, क्योंकि mppsc में छपा हुआ आता है माल बिल्कुल। पवन चक्की के फायदे बताइए, बिल्कुल बताइए आप। नाभिकीय संलयन विखंडन क्या अंतर है, बिल्कुल आता है, छपा हुआ प्रश्न आता है और आपको बताना है। कुछ ऐसी चीजें बिल्कुल अकबर की प्रमुख नीति एकदम निश्चित है। अठारह सौ सत्तावन की फेल होने के कारण क्या थे, तो वो अभी से उसको करिए। एटलीस्ट जो ट्रेडिशनल पार्ट है वो आपसे उससे नहीं जाना चाहिए। और जिन लोगों को मैथ्स में तुक्का लगाने की आदत है एमसीक्यूज की, क्योंकि आपको बता दूं मेंस में कम से कम साठ से लेकर के नब्बे नंबर तक का मैथ पूछता है। क्योंकि जो पिछला मेरा दो हज़ार बीस का जो मेंस हुआ था, मेरा मेंस बिगड़ा ही इसी की वजह से था। मैं सीधे सीधे साठ सत्तर नंबर से बाहर हो गया था, क्योंकि मैं खुद अपने आप को समझ गया था कि ये मैं पूरे के पूरे प्रश्न छोड़ दिया था। क्यों? क्योंकि अगर वो एमसीक्यूज में आते ओके यस नो करने को तब तो मैं कर देता। अब यार पूरी प्रोसेस लिखनी है, अब पूरी प्रोसेस लिखने के लिए भाई साहब ऐसा नहीं कि मैं जो है दिन भर क्लास दे रहा हूँ, पढ़ा रहा हूँ, जो है बच्चों को लड़ रहा हूँ और तमाम दूसरे काम कर रहा हूँ और बिना प्रैक्टिस के मैथ्स बन जाए, ये पॉसिबल ही नहीं है। जी के तो फिर वहाँ लोग पढ़ करके सो रहे हैं, लेटे हुए हैं, आप अखबार पढ़ रहे हैं तो पढ़ रहे हैं। आज मैं पॉलिटी के मेरे एक एक क्वेश्चन सही थे, क्यों? उसकी एक वजह है, आर्टिकल सब कुछ रटे पड़े थे, क्यों? क्योंकि दिन भर मैं कोर्ट का काम करता रहता हूं तो मुझे पता था उसके बारे में। लेकिन बहुत सारे क्वेश्चन जो मिस्टेक क्यों होगी मेरे से, क्योंकि वो किताब खोलने का मुझे वक्त ही नहीं मिला कुछ चीज़ों के लिए। सभी लोग अगर देख लोगे तो देखो दो हज़ार बीस का Cut off आपने देख लिया और साथ साथ दो हज़ार उन्नीस का Cut off, ये दोनों Cut off आप अच्छे देख चुके हैं, ठीक है। दो हज़ार इक्कीस का Cut off ये भी आप अच्छे से देख चुके हैं। ये तीनों Cut ऑफों के बाद आपके दिमाग के तो जेहन तो पहुंच ही गया होगा कि एक्चुअली में जो पेपर का लेवल था लगभग लगभग इन्हीं के आसपास था, इन्हीं के इर्द गिर्द था।
हर साल एस्पिरेंट्स बढ़ते हैं और बहुत सारे नए एस्पिरेंट्स भी आते हैं, पुराने एस्पिरेंट्स भी होते हैं जो आखिर अच्छा खासा पक चुके होते हैं। और आप सबको एक अच्छी चीज़ बता दूं कि जो 2019 का मेंस दिया हुआ व्यक्ति, उसने 2000 इसका भी पीटी दिया है, इसका भी पीटी दिया, तो तय है कि आपके 2022 में भी वो व्यक्ति बैठा है। और जो व्यक्ति मेंस की तैयारी अच्छी करके आता है, अगर वो 5 से 7 हज़ार बच्चा भी ऐसा है जिसने अच्छी खासी तैयारी की है, तो आपकी Cut off को अच्छा खासा राउंड देता है, अच्छी काटी अच्छी खासी Cut off को आपके बढ़ा देता है, ठीक है। तो इसलिए अब हम दिमाग में रखेंगे, अगर हम Cut off की एक एनालिसिस रखते हैं बेटा, तो ये मैं मेरा जो एक अनुमान आपको बता रहा हूँ, एक जनरल कैटेगरी बच्चा 148 से लेकर 150 तक, मतलब ये अप्रॉक्स थोड़ा बहुत ऐसा हो सकता है, ठीक है। यूआर में मेल की बात कर रहा हूँ, ठीक है, और मेल क्यों बात कर रहा हूँ, क्योंकि इसी में मेल फीमेल भी आजकल इन्होंने मेल फीमेल कुछ अंतर छोड़ा नहीं है, ये बदमाशियां करना शुरू कर दी हैं, तो इसलिए कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो ये मेल फीमेल एक दिमाग में अच्छे से रखने का प्रयास करें कि आपके साथ समथिंग समथिंग आपका यही चीज़ होने वाली है। दो दो क्वेश्चंस को कम कर दीजिए। अगर ओबीसी की चर्चा करें, ओबीसी की मेल की बात करें, मेल फीमेल की बात करें तो कुछ भी, तो आप समथिंग समथिंग एक मान के चल सकते हैं। अप्रॉक्स हमारा 146 से लेकर के हमारा जो समथिंग जाएगा 148 तक के आसपास हमारा ओबीसी का रहेगा। उसी के प्रकार से आप एससी के लिए Cut off का आप अनुमान लगाइए, तो आपका समथिंग समथिंग जो है 144 से लेकर के 146 के बीच में रहेगा आपका। एसटी की बात करते हैं हम बात बेटा, तो हमारा 140 से लेकर के 144 तक के आसपास की बात, ठीक है। हाँ, अब एक्समैन तमाम चीज़ों के एक्समैन और दिव्यांग है, इनका जो अगर देखा जाए तो अगर एक्समैन की बात करें या फिजिकल हैंडीकैप की बात करें, दिव्यांग की बात करें, तो इनका जो अलग अलग कैटेगरीज होती है उसी कैटेगरीज में ये भी अपने आप को शामिल करें। लगभग लगभग 120 से लेकर 130 के बीच में अगर हैं तो इनके भी अच्छे चांसेस अपने इसमें क्वालिफाई करने के। तो ये आपका एक एक्सपेक्टेशंस है, ठीक है जी सर। EWS का दिमाग पर रखने का प्रयास करें, EWS और ओबीसी लगभग लगभग अप्रॉक्स एक दो नंबर के इधर उधर आपका सेम टू सेम, बिल्कुल ये कोई अंतर ज्यादा रह नहीं गया है। और वो भी अभी इसमें एक Cut off जो बनेगी आपकी किसमें, ये मैंने बताया किसकी Cut off, 87% वालों की, ठीक है। जो दूसरे जो होल्ड 13% की बात करते हैं, उस होल्ड 30% में जो है समथिंग समथिंग जो ओबीसी की जो Cut off जाएगी वो एक सौ चौवालीस, बयालीस से 144 हो सकती है, और जनरल की जो Cut off रहेगी वहां पर वो भी लगभग लगभग आपको जो है वो 146 तक जा सकती है, क्योंकि वो 13% होल्ड वाला Cut off हमेशा कम होती है, जिसे कहते हैं प्रावधिक, ठीक है। बताइए, बाकी आप लोग अपना बता सकते हैं कि ये मेरा जो मैंने अनुमान बताया है क्या सही है नहीं है, है ना, ये आप लोग बता सकते हैं जो भी। सर 5 से 6 क्वेश्चन बहुत इजी क्वेश्चन में कंफ्यूजन होता जबकि वो पढ़े होते। बिल्कुल, अरे मैं आपको बता रहा हूं, आ, मैं प्रश्न करने गया, एक प्रश्न था आपको याद हो कि वो इटाई इटाई रोग किससे होता है। आदमी पढ़ा चुका है, बार बार पढ़ा चुका है, तो अपन क्वेश्चन पेपर में मार दिए, ठीक है कि ये होता है, कैडमियम है, बताओ हम चीज़ लिख दिए। जब गोला मारने गए तो आधा गोला भर गया किसके, पारा वाले का ऑप्शन का। फिर जब उठा के देखे तो आप अब क्या करें, आधा गोला तो भर दिए, तो अगर अगर दूसरा भरोगे भी तो दोनों क्वेश्चन क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे। कई बार होता है। एक सौ अड़तीस आर्टिकल की तीन सौ अड़तीस, पूजा राठौर जी जी। फॉरेस्ट पीएससी कट आप कल बताऊंगा। सर जी ऐसे में गलत गोला बार मन बोलता है कि ये सही होगा पर भी ज़्यादा दिमाग गलती है। एक्चुअली में मैं आपको अपने जीवन के एक सच बताता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें। भले मैं मेंस दिया हूँ और अभी फिर से 2021 वाला भी मेंस मैं दूंगा, ठीक है। 2022 वाला देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता है। अच्छा होगा पेपर तो अच्छा गया है। अब 2021 वाले मेंस में टाइम नहीं मिल पाता मेरे को प्रॉपरली, एक्चुअली कहूँ तो मेन मैथ्स के लिए, पर ठीक है आई आई मैनेज अगर मुझे जाना है तो, नहीं तो फिर हाई कोर्ट तो है ही। एक्चुअली पढ़ता मैं इसलिए हूँ क्योंकि पढ़ने से ना इंसान का दिमाग बहुत फाइन रहता है, सच्चाई बताऊँ तो पढ़ना चाहिए। और बच्चे आए बहुत सारे बच्चे, ठीक है, तो वो तमाम चीज़ें हैं, तो ये फॉरेस्ट के बाद में बताऊंगा। तो ये मैं आपको एक चीज़ कहना चाहता हूँ कि अभी भी कोई भी गलती हो गई हो, कोई चीज़ हो गई हो तो बिल्कुल घबराने का नहीं है। आधा साल हो चुका है, छः महीने बाद फिर से पीटी आने वाला 2023 का, दिसंबर तक 2023 का पीटी उसका भी आएगा, 2022 वाला 2023 का पीटी उसका बिल्कुल तैयार बैठा हुआ है। और चूंकि चुनाव का माहौल है तो चुनाव के माहौल में बहुत जल्दी उसके भी नोटिफिकेशन आने की संभावना है, ठीक है। अच्छा, तो ये चीज अपनी ध्यान रखते हुए अगर इसके इर्द गिर्द आसपास आप बैठ रहे हैं, ठीक है, और ये मत सोचना कि ये बिल्कुल सच है रे, ऐसा मत सोचना, बिल्कुल है भाई अपन ये नहीं कहते बिल्कुल सच है, हाँ वो एक दो नंबर ऊपर नीचे हो सकते हैं। तो इसके अगर आसपास इर्द गिर्द हैं आप, तो आप अपनी तैयारी को बहुत धारदार बनाते हुए अपनी स्टार्ट कर दीजिए आप, ठीक है। देखो फाइनल रिजल्ट आएगा नहीं आएगा पता नहीं, पर इतना है कि हमें कुछ अच्छा करना चाहिए, क्योंकि फाइनल रिजल्ट का आपको जानते हैं ना कि जब तक ये सत्ताईस परसेंट वाला मुद्दा नहीं उलट सुलट जाता है तब तक ओबीसी वाला, तब तक कुछ होने वाला है नहीं। अभी मैं आपको बता दूं कोर्ट के अंदर की बात क्या है, और ऐसा लग रहा मुझे, अनुमान ऐसा लग रहा मुझे, चूँकि ट्वेंटी सेवन परसेंट ही दिया जाएगा, ठीक है, उसकी एक वजह है। और अगर ये ना दिया गया, बता रहा हूँ, अगर हाई कोर्ट ने मना कर दिया तो हाई कोर्ट के ऑर्डर को स्टे तुरंत मिल जाएगा कहां पर, सुप्रीम कोर्ट में। और आप पूछोगे सुप्रीम कोर्ट में क्यों मिलेगा सर गुरुजी, तो अभी एक केस हुआ था, आपको पता होना चाहिए कि छत्तीसगढ़ में सीजी में आपको पता है बावन प्रतिशत को लेकर के एक लड़ाई चल रही थी कि आप फिफ्टी परसेंट की सीलिंग को नहीं तोड़ सकते हैं, तो हाई कोर्ट ने, छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट ने उसको स्टॉप कर दिया था उसको, तो सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के फैसले को पलटते हुए बावन परसेंट का अलाउ कर दिया। बस एक्चुअली में एमपी हाई कोर्ट में भी यही बहस की प्रॉब्लम है कि you can't cross the limit, right. जो एक लिमिट है, जो सीलिंग है फिफ्टी परसेंट की, you can't break that ceiling, right.
बट यू नो जब सुप्रीम कोर्ट ने एक स्टेट के लिए खोल दिया दरवाजा तो हूबहू चीज़ जो है दूसरे स्टेट के लिए हो जाती है। तो ओबीसी वाले जो है थोड़ा सा वो खुशियाँ मना लेंगे कि एक्चुअली में अभी जो आपके अभी पिछला जो फैसला है सुप्रीम कोर्ट का, माननीय सुप्रीम कोर्ट को आपके फेवर में है ना। तो ये चीज़ें हैं। तो जो होल्ड वाले बच्चे हैं वो बेचारे बच्चे वापस बाहर जाने की तैयारी उनकी होगी। चलिए तो चलता हूं, थैंक यू सो मच। और आपके अगर कोई क्वेश्चन डाउट हो तो प्लीज़ पूछ लीजिए। मेंस की क्लासेस के लिए, अच्छा मेंस की क्लासेस के लिए देखो, मेंस की क्लासेस के लिए मैं एक ही चीज़ कहूँगा, एक दो दिन बाद मैं डिसाइड करके आपको चीज़ें करूँगा, क्योंकि जो है थोड़ा सा चीज़ें हो जाएं उसके बाद फिर स्टार्ट करेंगे बहुत आराम से, क्योंकि मेंस एक ऐसी चीज़ है ना, बहुत शिद्दत के साथ, बहुत प्यार से समझ करके डिटेल में पढ़ना होता है, पढ़ाना होता है। मुझसे जो बन पड़ेगा आई स्टार्ट दैट, ठीक है, उसकी दिक्कत नहीं लेना, ठीक। बाकी तब तक देखो दुनियादारी लोगों के, लोग बाग बहुत बड़ी बड़ी फेंकते हैं, नहीं पता। अभी तो देखो लोग बताएंगे कि सारा एसडीएम उन्हीं के कोचिंग से बना है, बिल्कुल। अभी सबको छान मारो थोड़ा सा, ठीक है, थोड़ा सा प्रचार वचार देखा करो भाई। लोगों ने बड़ा प्रचार मचा रखा, तहलका मचा रखा पूरा, ये नहीं नहीं मतलब सफलता का पर्याय बने हुए हैं। एसडीएम मतलब वही है, डिप्टी कलेक्टर मतलब वही है, सब कुछ वही है, है ना। तो थोड़ा उनका थोड़ा मजे ले लो, देख लो सबको, उसके बाद फिर, फिर अपन chauhan sir academy तो आपकी अपनी घर की है। जब सारे रास्ते नहीं कहते आदमी जब दिन में कहीं भटक जाए, संध्या को घर वापस आता है, शाम को आ जाना। <laughs> चलो good evening sir. Sir exam date में एक साथ लिख दिया 21 को, अरे चलो कोई दिक्कत नहीं, टेंशन ना लो। क्या किसी ने एक सेवा के लिए फॉर्म भरा हो और उसने दोनों पर टिक कर दिया हो ओएमआर में, तो क्या डिस्क्वालीफाइड होगा? नहीं नहीं नहीं, दोनों में तो करना है भाई, पर अगर आपने अगर एक के लिए भरा तो आपको एक ही करना था, और दूसरे के लिए भरा तो डिस्क्वालीफाई तो नहीं होगा, डिस्क्वालीफाई नहीं होना चाहिए उसे। आयोग बहुत प्यारा है, उसको और आवेदन वेदन दे दो बाद में तो आपको रिजल्ट दे देगा, ऐसा कुछ बात नहीं है, गलती हो जाती है, है ना। पर ये हमें याद रखना चाहिए, ऐसी गलती नहीं करना चाहिए, क्योंकि उससे क्या है ना, कट ऑफ बनाने में बड़ी तकलीफ होती है। जब आप दोनों सेवा के लिए जब क्लिक कर देते हैं तब दिक्कत यह है कि आपके लिए फॉरेस्ट का भी कट ऑफ बनाना पड़ता है, फिर वो लोग फॉर्म देखते हैं कि आपने एप्लीकेशन फॉर्म में क्या डाला है, ठीक है। चलें चलिए, बाकी कोई तकलीफ होगी तो फिर हम तो बैठे ही हैं, चौहान साहब जिंदाबाद, है ना। आपके पढ़ाते समय आपके गुरु हैं और हाई कोर्ट में तहलका मचाने पहुंच जाए तो फिर आपके वकील हैं। Take care, bye bye.